वहीं आज संसद से एक झटका आम आदमी पार्टी को भी लगा। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा को राज्यसभा से सस्पेंड कर दिया गया है। राज्यसभा में ध्वनि मत से ये पास हुआ। इसके अलावा आपके दूसरे सांसद संजय सिंह की मुश्किलें भी कम नहीं हुई हैं। उनका सस्पेंशन भी बढ़ा दिया गया है। आपके दोनों नेताओं को विशेषाधिकार समिति का फैसला आने तक राज्यसभा से निलंबित किया गया है। राघव पर मिसबिहेव करने का आरोप लगा है। दिल्ली सेवा विधेयक बिल में प्रस्ताव को लेकर लगे आरोपों पर एक दिन पहले ही राघव चड्ढा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। इसी को आधार बनाकर उन्हें सस्पेंड किया गया। दरअसल जब मामला प्रिविलेज कमेटी के पास हो तो मीडिया में खुद को डिफेंड करना नियमों का उल्लंघन माना गया है। पांच सांसदों का दावा है कि दिल्ली सेवा विधेयक को उनकी सहमति के बिना सिलेक्ट कमेटी को भेजने के प्रस्ताव पर उनके नाम का उल्लेख किया गया था। यह प्रस्ताव आप सांसद राघव चड्ढा ने पेश किया था। विरोध दर्ज कराने वाले तीन बीजेपी के सांसद हैं, वहीं एक बीजेडी के और एक अन्ना द्रमुक सांसद भी शामिल हैं। इस मुद्दे पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जांच की मांग की थी, जिसके बाद मामले को प्रिविलेज कमेटी में भेजा गया था।
सस्पेंड कर दिया गया है। मुझे क्यों निलंबित किया, मुझे क्यों सस्पेंड किया गया, मेरा क्या अपराध है? क्या मेरा यह अपराध है कि मैंने पार्लियामेंट में खड़े होकर दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी के सबसे बड़े नेताओं से सवाल पूछे? क्या मेरा यह अपराध है कि मैंने दिल्ली सेवा बिल पर अपनी बात रखते हुए बीजेपी के सबसे बड़े नेताओं से न्याय की मांग करी, उन्हें उन्हीं का पुराना मैनिफेस्टो दिखाकर वादे पूरे करने को कहा, बीजेपी को आईना दिखाया और आज की बीजेपी को अडवाणीवादी और वाजपेयीवादी होने की बात कही? क्या इन्हें यह दर्द सताता है कि कैसे ये चौंतीस साल का युवा संसद में खड़ा होकर हमें ललकारता है?
कि मेरा गुनाह क्या है? ये कि मैंने मणिपुर के हिंसा के खिलाफ आवाज उठाई, ये कि मैंने मणिपुर में हो रही महिलाओं के साथ दरिंदगी का सवाल उठाया, ये कि मैंने कारगिल के योद्धा की पत्नी को निवस्त्र करके घुमाया गया वो सवाल उठाया। ये मेरा अपराध है कि वहां लोगों के घर जलाए जा रहे हैं, मत जलाओ। लेकिन प्रधानमंत्री को जो कल मैंने सुना उससे स्पष्ट हो गया कि उनका मकसद मणिपुर की हिंसा रोकना नहीं, संजय सिंह को रोकना है। उनका मकसद मणिपुर की हिंसा रोकना नहीं, विपक्ष की आवाज को रोकना है।